अब याद रखें, मैं इस समय बहुत लोगों से बात कर रहा हूँ, आप देखें, यहां के वल 400 या 500 से नहीं, बल्कि मैं कई हजार लोगों से बात कर रहा हूँ बस एक मिनट रुकें, अपने टेप रिकॉर्डर को बंद करें और सवाल पूछें, धार्मिक मनुष्य, बला मनुष्य क्यों करेगा, यूसुप सवाल क्यों करेगा देखा, क्यों होगा, क्योंकि उसने कभी भी बचन में खोज नहीं की याजकों ने क्यों सवाल किया एक कारण वे नहीं, वे इसे जानते थे, निकोदेमस ने इसे अच्छी तरह से व्यक्त किया उसने कहा, रभी, हम जानते हैं, तु परमेशर से गुरू होकर आया है, कोई भी मनुष्य ऐसा नहीं कर सकता है, जब तक परमेशर उसके साथ नहों, हम इससे अवगत है लेकिन ये क्या था, उनके रिति रिवाजों ने उन्हें ऐसा करने से बनाए रखा फिर वे क्यों, क्यों उन्होंने मस्या का अस्विकार कर दिया था, क्योंकि क्यों उन्होंने उस उज्याले को अस्विकार कर दिया यहां पर वो वचन है, वे जानते थे कि वो पूरा होने जा रहा था, लेकिन जब वो वचन प्रगड बना था, यह दिखाने के लिए कि परमेशर का वचन पूरा हो रहा था, आज के साथ तुलना करें, देखा जब वहां बचन में लिखा है कि यह बाते जगए लेंगी, फिर उन मनुष्यों ने क्यों इसे अस्विकार कर दिया, उन शिक्षकों ने क्योंकि वे दूसरे उज्याले की चमक में रह रहे थे, ऐसा ही है, वे एक चमक में जी रहे थे उसी चीज को वे आज कर रहे हैं, वे जी रहे हैं, इसका कारण उन्होंने इसे ठुकरा दिया, क्योंकि दूसरे उज्याले की चमक में रह रहे हैं, देखा अब वे मुसा के द्वारा कही गई बातों की चमक में रह रहे थे, उन्होंने दावा किया था वे उस चमक में जी रहे थे, जो दूसरा युग, जो गुजर चुका था और यही आज का कारण है, कि यह संदेश कि एशुमसी आज भी एक सा है, उसको ठुकरा दिया जाता है, क्योंकि लोग किसी और युगो की चमक में रह रहे हैं वही कारण वे से ठुकरा देंगे अब हम देखते हैं, और वेविस्टर का कहना है, कि एक चमक एक प्रकार का जूठा उज्याला है एक चमक एक जूठा उज्याला होता है, कुछ भी जो चमकता है जैसे सड़क पर एक मिर्क तृष्णा की तरह आप वहाँ सड़क पर जाते हैं आप में से बहुत से लोग कार चलाते हैं और आप आगे की और देखते हैं जब आप वो सुरज आगे जमील पर देखते हैं तो यह एक उज्याले को प्रतिविंब करता है और एक मिर्क तृष्णा की तरह पूरे रास्ते के ऊपर पानी की तरह दिखाई जेता है लेकिन जब आप वहाँ पौशते हैं तो वहाँ कुछ भी नहीं होता है यह केवल एक जूट है मिर्क तृष्णा एक सच्चे उज्जाले की चमक है यही है जो आज शेतान कर रहा है वह लोगों को एक मिर्क तृष्णा दिखा रहा है कलीसियाओं की एक परिशत संप्रदय का एक जूट को दिखा रहा है जो गलत निकलेगा क्योंकि यह इसलिए है वहां एक वास्तविक उज्जाला चमक रहा है बस सच्चा उज्जाला नहीं चमक रहा था तो एक मिर्क तृष्णा वहां नहीं हो सकती सच्चा उज्जाला चमकता है और यह वे दूसरे युक की चमक में रह रहे हैं किसी और चीज की क्योंकि यह आकर और चली गई है अब एक चमक यह मिर्क तृष्णा जो जूट है यह सूरे की एक चमक है और इसी तरह से उन्होंने उसी चीज को किया एक सच्चे उज्जाले की जूटी चमक अब यह साबित हुआ की वो सच्चा उज्जाला था वो उज्जाला था उन्होंने क्यों जाना की वो उज्जाला था आप कैसे जान सकते हैं की वो उज्जाला था क्योंकि वो वचन जिसकी प्रतिग्या की गई थी उसे उसी के जरिये से प्रकट किया गया था इसलिए वो उस कहे गए वचन का उज्याला था आमीन ओह यह लगबग मुझे पेंटिकॉसल बेप्टिस बनाता है चिलाओं ध्यान दीचिये इसे सोचिये एक चमक देखो एक चमक में रहना लेकिन जब सच्चा वचन रहता है यही उज्याला है जो पर्मिशन ने कहा अब क्या हो आदी में यही पर्मिशन ने कहा वहाँ उज्याला होने दो ठीक है और वहाँ कुछ और ही दिखाई दिया देखो केवल एक मिर्क तृष्णा देखिए ऐसा नहीं हुआ होगा यदी जो पर्मिशन ने कहा है नहीं ऐसा नहीं हुआ होगा क्या हो यदी पर्मिशन ने कहा वहाँ उज्याला होने दो और अधिक कोरा आ जाए देखो यह उज्याला नहीं होता था लेकिन उज्याले का कारण यह उसका वचन प्रकट हुआ था और आज जब परमिशर कह चुका है कि इस समय ऐसी चीजे जगह लेंगी और आप इसे करते हुए देखते हैं यह क्या है यह परमिशर के वचन पर उज्याला है यह बचन उज्याला हुआ है अपने आपको प्रकट करते हुए अप उन्होंने कहा तुम क्या कहते हो हम कौन है क्योंकि उसने कहा आप कोशिश करें हम जानते हैं कि आप पागल है क्योंकि तुमें एक सामरी हो तुमारे पास तुमारा सही मन नहीं है ठीक है आप कोशिश करें कौन बता सकता है हम जानते हैं आप पाप में जन्में हुए थे हम नहीं जानते कि आप कहां से आये हैं हमारे जुन्डों में हमारे पास आपकी पैचान का कोई लेखा जोखा नहीं है क्योंकि तुम पागल हो तुमारे पास एक शैतान है देखा कहा क्योंकि तुम अपने आपे से बाहर हो लेकिन असल में वो सच्चा परमिर्शर का वास्ते उजाला चमक रहा था और चमक को बाहर रखा गया था उनकी आखों को बाहर रखा गया था हमारे पास हमारे मार्दर्शर के रूप में मुसा है उसने कहा यजि तुम मुसा पर विश्वास करते तो तुम मुझे जान जाते और यजि तुम एशू और बाइबल पर विश्वास करते तो तुम इस घड़ी को जान जाते कि तुम जिसमें रह रह हो वे कहते हैं तो ठीक है हम मसी ही हैं हम यदि आप होते तो आप इस दिन के लिए मसी के कामों को जानते देखो आप इसे जान जाते इस उने कहा उन सारे भवशक्ताओं ने मेरे बारे में बोला और यदि तुम उन भवशक्ताओं पर विश्वास करते तो क्यों तो तुम मुझे जान जाते मेरे काम पैचान देते हैं इसलिए उन्होंने जो कहा कि मैं करता हूँ, मैं ऐसे करता हूँ और अब कौन मुझ पर अविश्वास का दोश लगा सकता है और अब भी उन्होंने इसे नहीं देखा क्यों? उन्होंने उनकी आँखों को बाहर लगा रखा था एक चमक के साथ देखो किसी और चीश की चमक जिसे उन्होंने ले लिया था जो सच्चा वचन को बोला गया था अब इस पर सोचिए इसे सोचें उन्होंने दावा किया कि उन्होंने वचन का विश्वास किया है लेकिन उनके रिटी रिवाजोंने उनके चेरे को सच्चे वचन से गुमा जिया था उस चमक के और इसलिए विवास्ते चीश को नहीं देख सके वैसे ही यह आज है वैसे ही यह हर युग में रहा है देखो वो सच्चा वचन चमकता है लेकिन वे इतने रिटी रिवास से बन गए हैं कि वे इस वचन को नहीं देख सकते हैं वे उस चमक की और देख रहे हैं वे अंदे हैं एक चमक आपको अंधा कर देगी वहाँ एक बुजीवी चिंगारी है यह आपको अंधा कर देगी और यह जब इशु ने कहा तुम अंदे हो अंधों की अगवाई करते हो उन्हें इसे देखने में शक्षम होना चाहिए था इसे देखना कि वह कौन था लेकिन उन्होंने नहीं देखा क्योंकि वे उस चमक में रह रहे थे अब एक चमक जैसा कि मैंने कहा एक जूटा उज्याला एक मिर्क त्रिशना एक सच्चे उज्याले की एक जूटी आवधारना है जूटी आवधारना यह ऐसा कुछ तो है जो इसके जैसा दिखता है लेकिन यह ऐसा नहीं है अब वे एक मात्र जरिये से फरक को बता सकते थे क्योंकि उन्हीं चीजों ने इश्यू को साबित किया कि यह वही था कि वह उज्याला था उन्होंने सोचा कि वह उज्याले में है लेकिन अब यदि आप बस एक मिनट रुकें और विचार करें कि तब उज्याले में कौन है अब आज यदि सेवक जन के द्वारा उस दिन पर ऐसी जल्द बाजी की गलती की गई थी इस तरह की जल्द बाजी चीश की गई थी भाईयों आप ऐसा नहीं सोचते कि ये वो समय है कि हमने रुक कर और विचार किया हो कि उज्याला क्या है आएए हम ऐसी जल्द बाजी की गलती न करें लेकिन आप इसे कर रहे हैं आपने पहले ही ऐसा कर लिया है देखो इसे नहीं जानते बिल्कुल वैसे ही जैसे वे तब थे अब बस एक मिनट रुकें और पता लगाएं कि वचन आज के लिए क्या कहता है यदि में रुक कर और सोचते यहां वो पूरा कर रहा है शब्द दर शब्द ठीक बिल्कुल जैसा कि वचन ने कह था कि वो क्या करेगा और उसने उन्हें चुनोती दी जैसा कि मैं आपको चुनोती दे रहा हूँ समझे देखा मैं आपको वचन में देखने के लिए चुनोती दे रहा हूँ वचनों में ढूंडे देखें कि क्या यह घड़ी नहीं है समझे वचन में ढूंडे क्योंकि उन्हें आपको लगता है कि आपके पास अनज जीवन है और वे मेरे बारे में गवाई जेते हैं वे आज इस काम की गवाई जेते हैं वे कार्य अपने आप में ही गवाई देते हैं, कि इसे किया गया है। और बचन कहता है कि इसे किया जाएगा, इसलिए ये घड़ी का उज्याला है। परमेशर का वचन ऐसा कहता है। आपके रीची रिवाज और इट्यादी ठीक वैसे ही हैं, जैसे बाइबल ने कहा था, जो वे अपने सिर को हिला कर और चले गए। बाइबल कहती है, सारी मेजे उल्टी से भरी हुई हैं। और यही है, वे जहां थे, वे इस पर विश्वास नहीं करेंगे, उन्होंने अपना सिर हिलाया। और सज्जन पुरुशों, क्या आपको एहसास है, और भाइयों, क्या आपको इस बात का एहसास है। कि जब आप उसी चीज को इंकार कर रहे हैं, जो परमिशर आपके सामने अपनी बात को प्रमानित कर रहा है, तो आप उसी काम को कर रहे हैं, जो उन्होंने किया वापस अपने रिती रिवाज की उल्टी में जा रहे हैं। जैसा कि एक कुट्टा अपनी उल्टी को चाटता है, यदि उसने उसे पहली बार बिमार किया, तो वह उसे दूसरी बार भी बिमार कर देगा। यदि कैथोलिक कलीशिया संगठित होकर उसने पहला संगठन बनाया, तो कलीशिया में बिमारी को लेकर आया। वैसे ही लूथरन, मेथोडिस और बाकी के सभी Baptist, Presbyterian और Pentecostal करेंगे। एक कुट्टा अपनी उल्टी के लिए वापिस चला जाता है और एक सुवरी अपने कीचड में वापिस लौटती है समझे हम कुछी मिनट में इस बात पर आ रहे हैं प्रभू ने चाहा तो चमक चमक में चलना देखो मिर्क त्रशना सक्चे उज्याले की जूटी धारणा उसने साबित किया कि वो उज्याला था क्योंकि उसके लोगों की संख्या कम होती गई थी ओ प्रभू लाखों लोग उसके विरोध में थे वाँ धर्ती पर लोगों का एक छटा हिस्सा एक नवा हिस्सा नहीं था उन्होंने कभी नहीं जाना कि वो यहां पर था नहीं मेरा अनुमान है यहुदियों में से एक सववा हिस्सा या उनमें से शायद एक पचासवा हिस्सा या उनमें का चालिसवा हिस्सा मैं कहूंगा हो सकता है उससे भी कम उसी के देश का उन्होंने कभी नहीं जाना कि वो वहां पर था और वे जो जानते थे कि वो वहां पर था उसे कुछ तो जूटा समझा था क्योंकि संप्रदाय ने उन्हें बटाय था कि वो क्या था समझे लेकिन फिर भी वह सच्चा उज्याला था जिसे उत्पत्टी से लेकर आदी में बोला गया था और उन्हें वचन में ढूडने और पता लगाने के लिए कहा क्या वो तब उस समय में नहीं रह रहा था यदि वो जो काम उसने किये क्या बिलकुल उस समय के लिए की गई प्रतिग्या को पूरा नहीं किया आमीन ओ ये कित्ती गंबीर भात है भाईयों हम एक जबर्दस समय में रह रहे हैं वो सही साबित हुआ था वो वही उजयाला था जिसका उन्होंने दावा किया था जो वे अरादना कर रहे थे उन्होंने उस उजयाले की आरादना करने का दावा किया और आज भी ऐसा ही है वे दावा करते हैं कि वे उसे आरादना कर रहे हैं पेंटिकोस्तल इसका दावा करते हैं वे दावा करते हैं कि वे आराधना करते हैं और वे इतने अंदे हैं इसे नहीं देख सकते हैं क्यों? वे संगठित हैं और लेकिन उनके चेरे पर एक चमक है देखा एक रीती रिवाज है जो कुछ लोग एक साथ बैठते हैं और कहते हैं हम जाएंगे और इसे और इसे और इसे और इसे बनाएंगे अब हम उस बात पर आने वाले हैं कि ऐसी बाते क्यों होनी है प्रबो की इच्छा हुई तो प्रबो की इच्छा हुई प्रबो की जाएंगे